ओम नमः शिवाय, जय माता रानी। दोस्तों, आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel vrat tyohar totke। मैं हूं आपके साथ रिमझिम शर्मा। दोस्तों, अपने जीवन से हम सभी नकारात्मकता हटाना चाहते हैं और इसके लिए हम तरह-तरह के उपाय करते हैं। हमें अपने जीवन में जब भी लगता है कोई परेशानी आती है तो हम यही सोचते हैं कि ज़रूर किसी की नज़र लग गई। वाकई होता भी ऐसा ही है। देखिए, जब नकारात्मकता घर में आती है तो हमें ये महसूस होने लगता है और तब हम चाहते हैं कि किसी भी तरीके से उस नकारात्मकता, बुरी नज़र, कोई ऊपरी साया, हवा, इस तरह की कोई चीज़ है तो उसे हम जल्द से जल्द अपने जीवन से, अपने घर से हटाएं। तो इसके लिए आज मैं आपको बताने वाली हूं नींबू के कुछ सरल और अचूक उपाय। देखिए, मैं कुछ ऐसे उपाय आपको बताऊंगी जो अभी बहुत सारे उपाय आप देखते होंगे, लेकिन ये ऐसे हैं जो सबसे पहले सदियों से चले आ रहे हैं और जो तरीका इस उपाय में बताया गया है और जो मैं आपके साथ अभी शेयर कर रही हूं और बहुत ही कारगर होता था, बड़ी आसानी से नजर घर पर हो, बच्चे पर हो, आप पर, खुद पर हो, उतर जाती थी। तो दोस्तों देखिए, एक नींबू से आप नजर उतारने के कितने उपाय कर सकते हैं इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं। सबसे पहले देखिए, बहुत बार ऐसा होता है कि हम दूसरों की नजर तो उतारते हैं, लेकिन हमें अपने ऊपर जब नजर उतारने की बात होती है तो लगता है कैसे उतारें, कौन उतारे, अगर घर में कोई नहीं है महिला तो। तो ऐसे में अगर हम अपनी नजर खुद उतारना चाहें तो कैसे उतारें? देखिए, इसके लिए आपको लेना होगा एक अच्छा सा साफ सुथरा, बिल्कुल जिसमें दाग ना हो। इसमें तो फिर भी छोटे से दाग मुझे दिख गया है एक, लेकिन आप ऐसा नींबू लें जिसमें कोई दाग ना हो। जब भी हम कोई उपाय करते हैं, चाहे वो नजर उतारने का हो या नींबू के बहुत सारे उपाय हैं, तो हम यही देखते हैं कि एक बेदाग नींबू लें। अब इस नींबू को हमें क्या करना होता है, नजर उतारने में वारा जाता है। आप चाहें तो क्लॉकवाइज या आप चाहें तो एंटी क्लॉकवाइज, मतलब कि आप अपने अगर आगे की तरफ से शुरू करते हैं तो ये क्लॉकवाइज है और अगर आप यहां से पीछे की तरफ से शुरू करते हैं तो ये एंटी क्लॉकवाइज है। तो आप दोनों तरह से नजर उतार सकते हैं, इसमें कोई, अ, वो बात नहीं है कि आपको क्लॉकवाइज उतारना चाहिए या एंटी क्लॉकवाइज। हालांकि ज्यादा लोग ये बताते हैं कि जब भी आप नजर उतारें तो उल्टे फिराएं हाथ, मतलब कि एंटी क्लॉकवाइज उतारें। नजर उतारने में आपको क्या करना है, जब आप खुद की नजर उतारेंगे, जो पहला मैं नींबू का ये उपाय बता रही हूं नजर उतारने का, तो आपको तीन बारी, अ, जैसे कि मैं आमतौर पर एंटी क्लॉकवाइज उतारती हूं उल्टी तरफ से, तो तीन बारी अपने हाथ में ऐसे एक नींबू आप लेंगे और अपने ऊपर से इस तरीके से नींबू को वार देंगे और तीन बारी वारने के बाद क्या होता है, आप इस नींबू को जाकर डस्टबिन में डाल देंगे।
आप देखिए किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं नज़र उतारने का ये काम। और ऐसा माना जाता है कि नज़र अगर उतारना है तो कड़े वारों से उतारिए। तो आप कड़े वार जैसे कि शनिवार से शुरू कर लें, शनिवार, रविवार और सोमवार, 3 दिनों तक लगातार। ये भी एक नियम है, ऐसा नहीं है कि आप हफ्ते में आपने शनिवार को कर लिया जी, अब आपको मंगलवार किया और बृहस्पतिवार, ऐसा नहीं करना है। 3 दिन लगातार करना है। 3 दिन तक इस तरह से नज़र उतार करके आप इसे जा करके डस्टबिन में डाल देंगे। आप चाहें तो घर के बाहर के डस्टबिन में भी इसे नज़र उतारने के फौरन बाद डाल सकते हैं। देखिए दोस्तों, नज़र उतारना हो या फिर कोई भी हम टोटका उपाय करते हैं, उपाय का पहला जो नियम होता है, हर बार मैं आपके साथ ये ज़रूर शेयर करती हूँ कि कोई आपको टोके ना। तो ऐसे काम आप घर पे कर रहे हैं बड़े आराम से, शांति में, जब घर पे कोई बाहर का इंसान ना हो, घर के भी अन्य सदस्य, बच्चे हैं खास तौर पे, तो उन्हें भी समझा दें कि इस वक्त आपको वो ना टोके, ना डिस्टर्ब करें। तो इस तरीके से बिना टोके आपको ये काम करना है। जब आप नज़र उतार रहे हो तो मैं अभी जैसे आपके लिए कर रही हूँ, दिखा रही हूँ, तो मैं बात कर रही हूँ, ऐसा नहीं करना होता। जब भी कोई उपाय टोटका आप कर रहे होते हैं, आप चुपचाप करेंगे, आपको कुछ नहीं बोलना, किसी अन्य से बात आपको नहीं करनी है। कोई भी उपाय करेंगे उसके बाद का एक और रूल, उपाय आपने कर लिया, इसे जाकर डस्टबिन में डाल दिया, उसके बाद आपको सबसे पहले यहाँ से उठना है, आप वॉशरूम में जाएंगे, वहां पर अपने हाथ पैर धो लेंगे, उसके बाद ही अन्य कार्य में आप जाएंगे। तो ये 2-3 जो नियम है किसी भी उपाय टोटके में, ये आप ध्यान रखेंगे। दूसरी बात कि अगर आप किसी और की अब नजर उतार रहे हैं तो आप इसी नींबू से उसकी नज़र कैसे उतारेंगे, ये मैं आपको बता दूं। ये सबसे एक प्राचीन तरीका है। अपने गांव में भी अगर आपने सुना हो, दादी या फिर आपकी नानी जी इसी तरीके से नज़र उतारती होंगी। वो देखिए, अगर हम किसी और की नज़र उतारते हैं तब ये कर सकते हैं, लेकिन जब खुद की उतारते हैं तब हम ऐसा नहीं कर सकते। अब घर में कोई बच्चा है या कोई अन्य सदस्य है, आपको ऐसा लग रहा है किसी बुरी नज़र की वजह से, नकारात्मक ऊर्जा की वजह से वो परेशान है, बीमार है, चिड़चिड़ा है, रो रहा है, तो ऐसे में आप क्या करेंगे? ऐसे में सबसे पहले कड़े वारों को ही आप लें। अगर नहीं है कड़े वार तो फिर आप किसी भी दिन शुरू कर दें, अगर परेशानी ज्यादा है कड़े वारों में। शनिवार के दिन आप उसकी जिसकी नजर उतारनी है उसे बिठाएंगे घर के मुख्य द्वार के चौखट पर, ठीक मुख्य द्वार के बीच चौखट पर उस व्यक्ति को बिठाना है आपको जिसकी नजर उतारनी है। दोस्तों, ये सबसे पुराना तरीका है नजर उतारने का। आप पूछ लेंगे घर में दादी और नानी आपकी अगर होंगी अभी तो वो बता सकती हैं कि इस तरीके से वो नजर उतारती थी और बहुत सधा हुआ तरीका है ये। तो आप बीच चौखट पर उस बच्चे को, उस व्यक्ति को बिठाएंगे और उनके ऊपर से इसी तरीके से आप 3 बार या 7 बार इस नींबू को घुमाएंगे और उसे उस बच्चे को फिर उस व्यक्ति को आप बोलेंगे कि उस चौखट से उठ के वो फिर अंदर चला जाए और आपको, आपको बाहर जाकर इस नींबू को अगर संभव हो तो किसी चौराहे पर फेंक आएं आप। अगर ऐसा संभव नहीं हो पा रहा है तो आप घर के बाहर कोशिश तो ये करें कि घर के बाहर किसी गंदी जगह पर, जैसे कहीं पे कोई नाला बह रहा हो, कचरे का ढेर हो, आप वहां पर फेंक दें। अगर ये भी संभव नहीं हो तो घर के बाहर के डस्टबिन में आप इसे डाल आएं। ऐसा भी आपको लगातार 3 दिनों तक करना है। अगर आपने शनिवार शुरू किया है, शनिवार, रविवार और सोमवार, 3 दिन तक करना है। हर बार वही होना है, आपको कोई टोके नहीं, बीच में आप किसी से बातचीत नहीं करेंगे। नजर उतारने के बाद आप हाथ पैर धोकर ही फिर किसी से बात करेंगे या अन्य कार्य में लगेंगे। नजर उतारते वक्त जैसा मैंने बताया, आपने जिस व्यक्ति की नजर उतारनी है उसका जो मुख होगा वो घर के अंदर, चौखट पर अगर वो बैठा है तो वो घर के अंदर होगा और आपका जो मुख होगा वो बाहर की तरफ होगा। जो व्यक्ति की नजर उतार रहे हैं वो उठ के अंदर आएगा और आप उसी तरीके से बाहर चले जाएंगे। तो ये संपूर्ण विधि है इस नींबू से किसी और की नजर उतारने की। दोस्तों तो दोस्तों मैंने दो तरीके आपको बताए नजर उतारने के। अपनी नजर आप कैसे उतारें, अपने परिवार में किसी अन्य सदस्य की आपको नजर उतारनी है तो इस नींबू से नजर आप कैसे उतारेंगे। एक और तरीका है, अगर आप, जैसे मैंने अभी सिर से वारने को आपको बताया कि अगर खुद की नजर उतार रहे हैं तो ये अपने लिए भी है, किसी अन्य की भी उतार रहे हैं उनके लिए भी है। आप एक तो सिर से वारेंगे क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज, एक आप अपनी पूरी बॉडी से, मतलब सिर से लेके पैर तक में नजर उतार सकते हैं, 3 बारी या 7 बारी। ये भी एक तरीका होता है नजर उतारने का। अपने पूरे आपकी बॉडी में अगर कोई परेशानी है तो उसकी उतार सकते हैं। एक तरीका ये होता है कि हाँ, अगर आपको चाहिए, अगर आपको ऐसा लग रहा है कि नज़र बहुत कड़ी है, बहुत तेज़ है, आपको हर तरह से परेशानी आ रही है, तो आप अलग-अलग अंगों के ऊपर भी नज़र उतार सकते हैं। जैसे आपने पहले अपने हाथ की एक नज़र उतार ली, फिर आपने दूसरी हाथ की नज़र उतार ली, फिर आपने सिर से वार लिया, फिर आपने अपने पेट के ऊपर से वार लिया, फिर अपने आप पैरों के ऊपर से वार लें। आपको जहां महसूस हो कि आपको परेशानी लग रही है, आप उस जगह से नज़र वार कर इसे बाहर फेंक सकते हैं। अगर आप अपनी नज़र वार रहे हैं तो आप इसे घर के डस्टबिन में डाल दें, लेकिन किसी और की अगर नज़र उतार रहे हैं आप तो कोशिश करें कि बाहर जा कर के आप फेंक आएं। दोस्तों, घर से नकारात्मकता भगाने के लिए जिस तरीके से बहुत सारे उपायों में मैंने आपको बताया है कि नमक के कई उपाय बहुत कारगर हैं, उसी तरीके से नींबू का जो उपाय मैं बता रही हूँ आपको इस वीडियो में बहुत कारगर है। नींबू के उपाय से आप घर की, पूरे घर की भी नकारात्मक ऊर्जा भगा सकते हैं। इसके लिए आपको क्या करना है, जैसे कि आप घर के पोछे के पानी में नमक डालते हैं, उसी तरीके से घर के पोछे के पानी में आपको नींबू का रस डाल देना चाहिए। एक नींबू आप लें, इसको निचोड़ दें पोछे के पानी में। ऐसा करने से भी माना जाता है कि घर में जो भी buri nazar है, जो भी नेगेटिव एनर्जी है, उनका खात्मा हो जाता है, सफाया हो जाता है। आपको ऐसा जब भी लगे कि आपको अच्छी फीलिंग नहीं आ रही है, कुछ ऐसा लग रहा है कि डिप्रेसिव सा महसूस कर रहे हैं, मन अच्छा सा नहीं लग रहा है, तो आप नींबू से ये उपाय ज़रूर करें। उस दिन आप घर के पोछे के पानी में नींबू का रस मिला दें और उसे पूरे घर में पोछा लगवा दें। कोशिश करें उसके बाद उस पोछे के पानी को आप फ्लश आउट कर दें। तो इससे भी माना जाता है कि घर की जो भी नेगेटिव एनर्जी है, जो भी नकारात्मक ऊर्जा है, वो समाप्त हो जाती है। तो नींबू के रस से ये आसान सा उपाय आप भी ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों, हम बहुत कोशिशें करते हैं तरह तरह से अपने जीवन की परेशानियों को समाप्त करने के लिए, लेकिन सिर्फ ये एक पाँच रुपए के नींबू से आप अपने जीवन की बहुत सारी तकलीफें दूर कर सकते हैं। तो मैंने इस वीडियो में जो ये जानकारियां दी है बहुत उपयोगी हैं, आप ज़रूर इसे अपनाएं। और जिस तरीके से हम बहुत सारी चीज़ें, बहुत पैसे खर्च कर देते हैं घर की परेशानियों को दूर करने में, इधर उधर भाग दौड़ के तरह तरह के उपाय अपनाते हैं, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होता। लेकिन इन छोटे छोटे उपायों को, जो कि बहुत सरल हैं, बहुत आसान हैं, हम खुद से कर सकते हैं, खुद से अपना सकते हैं, हमें ज़रूर अपनाने चाहिए। वीडियो अगर पसंद आए तो ज़रूर LIKE कीजिएगा। इसी तरह की जानकारियों के लिए आपके अपने YouTube channel vrat tyohar totke के साथ बने रहें। चैनल पर अगर नए आए हैं दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिए। वीडियो अंत तक देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत शुक्रिया। जय माता रानी।